So hi friends, welcome to Biostudy with Nikhil YouTube channel. Here we learn biology in simple way. Okay, so Biostudy with Nikhil YouTube channel पे हम सीखते हैं बायोलॉजी एक सिंपल वे के अंदर। सो, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे तो BSc biology जो होता है उसके अंदर जो फर्स्ट ईयर है हमारा BSc biology के अंदर यहाँ पर थर्ड ईयर का एक कोर्स होता है BSc biology, उसमें जो फर्स्ट ईयर होता है उसमें botany का syllabus हम देखेंगे। सो, यहाँ पर बायोलॉजी में दो होते हैं, एक होता है botany एंड सेकंड होता है यहाँ पर जूलॉजी। सो botany जिस जिनमें हम प्लांट्स की यहाँ पर स्टडी करते हैं। सो botany क्या है तो ब्रांच ऑफ बायोलॉजी है, उसमें हम क्या करते हैं, it is a branch of biology which deals with the study of the plants. Okay, plants की स्टडी करते हैं। एंड जूलॉजी के अंदर करते हैं यहाँ पर एनिमल की study. Okay, so zoo means animal and logy means study. Okay, so यहाँ पर जूलॉजी के अंदर हम करेंगे एनिमल की study. So branch of biology which deals with the study of animal is called as zoology. So जो जूलॉजी है उसका हमने syllabus अच्छे से आपको बता दिया है, वो वीडियो आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। सो, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि botany के जो botany है हमारा, इसमें फर्स्ट ईयर में हमको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा। सो सिंपली फर्स्ट ईयर जो होता है, फर्स्ट ईयर, इसमें दो सेम होते हैं, एक होता है यहाँ पर फर्स्ट सेम एंड then होता है सेकंड सेम। ओके, सो एक ईयर में कितने सेम होते हैं, दो सेम। और फर्स्ट सेम की एग्जाम अलग होती है और सेकंड सेम की एग्जाम अलग होती है, मतलब एक साल में आपको दो बार एग्जाम देने पड़ेंगे। और जो BSc यहाँ पर जो कोर्स होता है वो थर्ड ईयर का होता है और एक साल में दो यहाँ पर सेम होते हैं। सो यहाँ पर थ्री इयर्स में यहाँ पर आपको सिक्स सेम रहेंगे। सो फर्स्ट ईयर में दो, सेकंड ईयर में दो एंड थर्ड ईयर में दो सेम। सो इस तरह से एक साल में दो दो बार आपकी एग्जाम्स होती रहेंगी। सो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि botany में फर्स्ट ईयर के अंदर कौन सा syllabus है। इसमें हम फर्स्ट सेम भी देखेंगे, उसके बाद सेकंड सेम का, दोनों का syllabus आपको इसी वीडियो में मिलेगा। सो प्लीज आप वीडियो को लास्ट तक देखिए। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं botany syllabus of first year. So यहाँ पर देखेंगे अपन botany का जो है syllabus देखेंगे। तो सबसे पहले तो ये जान लो, आपकी जो थ्योरी का पेपर होता है वो होता है अस्सी मार्क्स का, मतलब अस्सी मार्क्स का आपको पेपर में लिखना पड़ता है। उसके बाद जो इंटरनल असेसमेंट होते हैं वो होते हैं बीस मार्क्स के, ये इंटरनल असेसमेंट। सो इसमें क्या आता है तो आपकी जो यहाँ पर असेसमेंट है वो आपको कंप्लीट करनी पड़ती है, लिखना पड़ता है, बहुत सारा कॉलेज की एक्टिविटी में पार्टिसिपेट करना पड़ता है, वो आएगी इंटरनल असेसमेंट में। उसके बाद प्रैक्टिकल होता है आपका 50 मार्क का, जिधर आपको प्रैक्टिकल करना पड़ता है। सो प्रैक्टिकल में आपको कुछ यहाँ पर अलगी और फंजाई दे, देंगे वो, उसको आपको करना है कि कौन सी अलगी है जो आपको पढ़ाई में है वही आपको दे दी जाएगी। ओके, वो रहेंगे आपको प्रैक्टिकल में। सो प्रैक्टिकल के रहेंगे 50 मार्क्स, थ्योरी के रहेंगे 80 एंड इंटरनल असेसमेंट रहेंगे 20। सो टोटल आपके रहेंगे 150 मार्क्स। सो आपका टोटल बायो botany का फर्स्ट ईयर का जो यहाँ पर पेपर रहेगा botany का वो रहेगा 150 मार्क्स का। ओके, सो ये जो है botany जूलॉजी एंड केमिस्ट्री में यही है। ओके, 150 मार्क्स का आपका पेपर रहेगा पूरा का पूरा। 80 मार्क यहाँ पर theory, 20 mark internal assessment and practical के रहेंगे 50 मार्क्स।
सो ये हो गया यहाँ पर अपना आपका जो पेपर पैटर्न है वो कैसा है। ओके, सो ये हो गया। अब देखते हैं syllabus. सो आपको पता है एक साल के अंदर दो बार एग्जाम होती है और एक जो फर्स्ट सेम होता है उसमें छः आपको यूनिट पढ़ने पड़ते हैं और दूसरे सेम में अगेन छः यूनिट पढ़ने पड़ते हैं। ओके, सो फर्स्ट हम देखेंगे यहाँ पर unit first of first sem. Okay, so first में हम फर्स्ट सेम का देखेंगे कि फर्स्ट सेम के अंदर कौन कौन से यूनिट्स है। सो इसमें फर्स्ट सेम के अंदर जो फर्स्ट हमारा यूनिट है वो है प्लांट डाइवर्सिटी। इसमें हमको क्या पढ़ना है तो diversity, application of microbes and cryptogam. Microbes बोले तो स्मॉल ऑर्गेनिज्म, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म, उसमें उसका एप्लीकेशन क्या है अपने बॉडी, अपने यहाँ पर लाइफस्टाइल है अपनी उसके अंदर। उसके बाद उसकी डाइवर्सिटी बोले तो डिफरेंट जो ऑर्गेनिज्म है, जो माइक्रोब्स है वो डिफरेंट, उनमें कैसे डिफरेंट आए, वो एक दूसरे से कैसे डिफरेंट है, कौन से ऐसे कैरेक्टर है जिनसे वो डिफरेंट है। ओके, वो देखेंगे। उसके बाद क्रिप्टोगैम्स। सो क्रिप्टोगैम्स आपको पता है कि ऐसे प्लांट्स जो फ्लावर को बियर नहीं करते, मीन्स जिसमें फ्लावर्स प्रोड्यूस नहीं होते, उसको हम बोलते हैं cryptogams. Okay, so BSc first year में फर्स्ट सेम के अंदर botany के अंदर आपको फर्स्ट यूनिट रहेगा प्लांट डाइवर्सिटी। प्लांट आपको पता है कि जो प्लांट हम उसको बोलते हैं, डाइवर्सिटी बोलो तो इसमें क्या, इसमें डिफरेंसेस क्या है, कितने हैं। ओके, सो साइनोबैक्टीरिया होता है इसके अंदर bacteria and its impact on origin of life. Cyanobacteria जो है वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है ओरिजिन ऑफ लाइफ, मतलब जो लाइफ अर्थ पे क्रिएट हुई उसके अंदर साइनोबैक्टीरिया का क्या एक रोल है वो हम देखेंगे। उसके बाद introduction of plant kingdom. So Plantae जो किंगडम है वो अपने इलेवंथ में पढ़ा था, जिसका बायोलॉजी रहा है उन्होंने पढ़ा था यहाँ पर प्लांटी किंगडम, जिसमें cryptogams and phanerogams थे। क्रिप्टोगैम्स मतलब जो जो प्लांट्स ऐसे फ्लावर को प्रोड्यूस नहीं करते, एंड फिनोरोगैम्स जो फ्लावर को प्रोड्यूस करते हैं। और फ्लावर प्रोड्यूस होगा तब सीड आते हैं, बिकॉज फ्लावर ही पोलिनेटेड होके बाद में सीड आते हैं। सो सिंपली जो प्लांट सीड नहीं प्रोड्यूस करते वो होते क्रिप्टोगैम्स, जो प्लांट सीड प्रोड्यूस करते वो होते phanerogams. Okay, then diversity of plants with respect to habitat. Diversity बोले तो डिफरेंट प्लांट्स होते हैं किसके रिस्पेक्ट्स में, हैबिटेट। हैबिटेट मतलब ऐसी जगह जिस पर, जहाँ पर वो रहते हैं। उसके बाद फॉर्म, उसका फॉर्म मीन्स वो कैसे, उसका शेप कैसा है, देन उसका न्यूट्रिशन कैसा है, वो कहाँ से अपने फूड को यहाँ पर हासिल करता है और उसको लेता है। देन इसका इकोलॉजिकल स्टेटस, इकोलॉजिकल मतलब एनवायरनमेंट के अंदर वो कौन सा रोल प्ले करता है, वो हो गया उसका इकोलॉजिकल स्टेटस। सो ये जो है वो यहाँ पर ये रहेगा डाइवर्सिटी ऑफ प्लांट के अंदर with respect to habitat, form, nutrition and ecological status. Then यहाँ पर general account of viruses, virus के बारे में पढ़ेंगे कि वायरस को किसने डिस्कवर किया, और टोमैको मोजाइक वायरस जो फर्स्ट वायरस है वो देखेंगे, और जो एच आई वी है, ह्यूमन इम्यूनो वायरस जो होता है वो एच आई वी डिसीज को कॉज करता है। देन हमको यहाँ पर नेक्स्ट रहेगा बैक्टीरिया। बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर, न्यूट्रिशन एंड रिप्रोडक्शन, मतलब बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर कैसे होता है, उसकी सेल कैसे बनती है, उसके बाद न्यूट्रिशन उसका कैसे होता है, कहाँ से वो फूड को अपने लेता है, उसके बाद रिप्रोडक्शन कैसे होता है, मतलब एक से यहाँ पर मेनी ऑर्गेनिज्म कैसे फॉर्म होते हैं, वो हो गया रिप्रोडक्शन के अंदर। Then roles of microbes in agriculture, मतलब माइक्रोब्स एग्रीकल्चर में, मतलब हम जो खेती करते हैं उसमें कैसे वो यहाँ पर हेल्पफुल है। उसके बाद मेडिसिन, मेडिसिन के अंदर, दवाई के अंदर, उसके बाद इंडस्ट्री, ये तीनों के अंदर माइक्रोब्स का क्या रोल है वो हम पढ़ते हैं यहाँ पर यूनिट फर्स्ट के अंदर। फर्स्ट सेम का जो फर्स्ट यूनिट है ये होगा प्लांट डाइवर्सिटी।
सो इसमें हम यहाँ पर cyanobacteria and their impact on origin पढ़ेंगे। देन प्लांटी किंगडम, सिंपल में आपको प्लांटी किंगडम पढ़ना पड़ेगा, प्लांटे जिसमें cryptogams and phanerogams होते हैं। देन डाइवर्सिटी ऑफ प्लांट्स पढ़नी पड़ेगी। देन वायरसेस का स्टडी करना पड़ेगा, जैसे कि T M V and H I V हमको पढ़नी पड़ेगी। एच आई वी जो है वो एड्स डिसीज को कॉज करता है। एंड बैक्टीरिया का स्ट्रक्चर आपको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आपको उसका न्यूट्रिशन पढ़ना पड़ेगा एंड रिप्रोडक्शन पढ़ना पड़ेगा। Then role of microbes in agriculture, microbes मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म का एग्रीकल्चर में कौन सा रोल प्ले करता है वो मेडिसिन के अंदर, देन यहाँ पर इंडस्ट्री के अंदर। तो ये तीनों चीज़ें आपको यहाँ पर यूनिट फर्स्ट में देखनी पड़ेगी। सो यूनिट हो गया फर्स्ट, यहाँ पर जो यूनिट फर्स्ट है वो एंड होता है। उसके बाद जो अपना यूनिट सेकंड होता है फर्स्ट सेम के अंदर, वो होता है अलगी का, अलगी। ओके, सो ये थैलोफाइटा में आती है, थैलोफाइटा। सो सबसे पहले जो यहाँ पर क्रिप्टोगैम्स होता है, ऐसे प्लांट्स जो फ्लावर को प्रोड्यूस नहीं करते उसे हम बोलते हैं क्रिप्टोगैम्स, और उसको सीडलेस प्लांट बोलते हैं अपन। और क्रिप्टोगैम्स में यहाँ पर फर्स्ट में होता है थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। तो थैलोफाइटा में आता है अलगी। ओके, बिकॉज इसकी जो बॉडी होती है वो थैलस के जैसी होती है, जिसकी मतलब थैलस मतलब क्या, ऐसी बॉडी जो जिसको हम कि ये बता नहीं सकते कि ये इसका रूट है, ये स्टेम है और ये लीफ है, मतलब वो उसको हम डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते, ऐसी बॉडी को हम थैलस बॉडी बोलते हैं। बिकॉज अलगी को आप देखते हो जब बारिश के बारिश आती है, बारिश का मौसम होता है, तब ग्रीन ग्रीन जो आपको सब्सटेंस दिखता है उनमें आप उसको डिफ्रेंशिएट नहीं कर सकते कि ये इसका रूट है, स्टेम है, लीफ है। ओके, सो वो प्लांट है, स्मॉल प्लांट है, ओके, वो है अलगी, उसको हम प्लांट्स नहीं बोलेंगे बिकॉज वो प्लांट जो होता है वो बड़े होते हैं, सो उसको हम अलगी बोलते हैं। एंड क्लासिफिकेशन, इसका अलगी का क्लासिफिकेशन देंगे हम देखेंगे बाय यहाँ पर जो है एफ ई फ्री या फिर फ्रिश, एंड उसके बाद यहाँ पर जी एम स्मिथ जो है इसका इन्होंने दिया हुआ अलगी का क्लासिफिकेशन पढ़ेंगे। Then general characters of algae, algae कौन कौन से कैरेक्टर को शो करती है वो देखेंगे। Okay, and reference to habitat, habitat मतलब सो किस जगह पर वो रह रहे, उससे जगह से ही मीन्स उसको जगह से रिलेटेड वो कैसे वहाँ पर कैरेक्टर दिखाते हैं, शो करते हैं। देन थैलस ऑर्गेनाइजेशन, तो थैलस मैंने तो आपको पहले ही बता दिया कि ऐसी बॉडी जो यहाँ पर रूट, स्टेम एंड लीव्स के अंदर डिफरेंशिएट नहीं हो सकती, उसको हम बता नहीं सकते, उसको हम आइडेंटिफाई नहीं कर सकते बाय हमने नेकेड आइज। ओके, बाय जो हम यहाँ पर अपनी आंखों से उसको नहीं बता सकते। अगर हम उसको जो है माइक्रोस्कोप के अंदर डालें तो माइक्रोस्कोप के अंदर हम उसको देखेंगे तो उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर है पिगमेंटेशन, उसमें पिगमेंट्स कौन कौन से होते हैं अलगी के अंदर, मतलब वो फोटोसिंथेसिस उसमें होता है या नहीं होता है। ओके, सो बहुत सारे सो अदर जो चीज़ें वो हम यहाँ पर अलगी चैप्टर यूनिट यहाँ पर सेकंड में पढ़ेंगे। Then reserve food material, then reproduction, ये जो है reserve food material and then reproduction, मतलब वो फूड कहाँ से लेते हैं, उसके बाद उसका रिप्रोडक्शन कैसे होता है वो। उसके बाद general characters of following classes with respect to reference of example mention. Okay, so Chlorophyta जो होता है ये यहाँ पर अलगी का एक यहाँ पर क्या है तो यह क्लास है। ओके, उसमें हमको उडोगोनियम की स्टडी करनी पड़ती है। देन यहाँ पर है कैरोफाइटा, उसमें हमको चारा की स्टडी करनी पड़ती है। देन यहाँ पर है फियोफाइटा, मतलब यहाँ पर सारगासम की, एंड जो रोडोफाइटा है इसमें बैक्टीरिया को स्पर्मम, ये अलगी के नेम है। ओके, ये अलगी की आपको स्टडी करनी पड़ती है, मतलब कि इसका थैलस स्ट्रक्चर, उसके बाद इसका एक एक सेल का स्ट्रक्चर, उसके बाद इसका रिप्रोडक्शन कैसे होता है। ओके, सो रिप्रोडक्शन में असेक्सुअल रिप्रोडक्शन, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, वो बातें इसमें आती है।
सो जो यहाँ पर क्लोरोफाइटा इसमें आपको जो चारा नाम की अलगी है वो पढ़नी पड़ेगी। उसके बाद फियोफाइटा में यहाँ पर आपको सारगासम पढ़नी पड़ेगी एंड रोडोफाइटा में आपको बैक्टेरोस्पर्मम जो है वो अलगी पढ़नी पड़ेगी। सो हमको क्लासेस पढ़ने पड़ेंगे इस अलगी के। ओके, सो ये हो गया हमारा अलगी मीन्स यूनिट सेकंड के बारे में। यूनिट फर्स्ट हो गया, यूनिट सेकंड भी हो गया। देन अपना जो यूनिट थर्ड होता है वो होता है unit third fungi and unit हमारा फोर्थ होता है ब्रायोफाइटा। सो फर्स्ट में फंजाई देखते हैं, फंजाई के अंदर हमको क्या पढ़ना पड़ेगा। सो, इसमें हमको पढ़ना पड़ेगा classification according to Ainsworth. Ainsworth ने फंजाई का कैसे क्लासिफिकेशन दिया है इन 1973 के अंदर, वो देखेंगे। General characters of following classes with respect to reference of example mention in it. Okay, तो इसमें जो फंजाई है उसके अंदर यहाँ पर, यहाँ पर है मैस्टिगोमाइकोटिना, इसका जो अल्बुगो है वो यहाँ पर अलगी पढ़नी पड़ेगी, सॉरी ये फंजाई, ओके सो फंजाई पढ़नी पड़ेगी। उसके बाद ये आइकोमाइ यहाँ पर है अस्कोमाइकोटिना, तो जो अस्कोमाइकोटिना है उसको अस्परगिलस जो है वो फंजाई पढ़नी पड़ेगी। उसके बाद बेसिडोमाइकोटिना में हमको प्यूकिना एंड यहाँ पर है ग्रामिनिस ट्रिटिकी वो पढ़नी पड़ेगी। उसके बाद ये ड्यूट्रोमाइकोटिना, इसमें हमको जनरल कैरेक्टर्स उसके पढ़ने पड़ेंगे। सो फंजाई के ये क्लासेस है, जैसे कि हमने अलगी के पढ़े थे वैसे ही फंजाई के, और इसके अंदर का एक एग्जाम्पल हमको पढ़ना है, जैसे कि अल्बुगो, उसके बाद यहाँ पर Aspergillus, Puccina, general characters Deuteromycotina के। ओके, उसके बाद आपको लाइकेन पढ़ना है, लाइकेन और इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट पढ़ना है, इकोनॉमिकली लाइकेन जो है वो कैसे इंपॉर्टेंट है। ओके, सो वो हमको पढ़ने है फंजाई, मतलब चैप्टर थ्री के अंदर। उसके बाद जो हमारा चैप्टर फोर है वो है ब्रायोफाइट्स। सो ये जो ये botany का syllabus है। ओके, सो यहाँ पर आपको पढ़ने होंगे classification according to G M Smith. G M Smith ने दिया हुआ ब्रायोफाइट का क्लासिफिकेशन पढ़ना होगा। देन जनरल कैरेक्टर्स, उसके बाद थैलस ऑर्गेनाइजेशन, इसकी भी बॉडी कैसे है, थैलस है, थैलस की जैसी है ब्रायोफाइटा की भी। ओके, एंड यहाँ पर लाइफ साइकिल उसकी पढ़नी पड़ेगी। यहाँ पर जो है हेपेटिकोप्सिडा, उसके बाद मार्केंशिया, उसके बाद है ब्रायोप्सिडा एंड देन फ्यूनेरिया, ये चार ब्रायोफाइट्स आपको पढ़ने पड़ेंगे। इन ब्रायोफाइट्स मतलब स्पोरोफाइट जो है स्पोर प्रोड्यूसिंग ऑर्गन होता है, मतलब वो स्पोर्स प्रोड्यूस करते हैं, और उसमें स्पोर प्रोड्यूस करने के लिए वो कैसे इवोल्यूशन हुआ, उसमें कैसे चेंजेस हुए, कैसे उन्होंने स्पोर को प्रोड्यूस किया। उसके बाद affinities of bryophytes with algae, affinities बोले तो सिमिलरिटीज, ब्रायोफाइट की यहाँ पर अलगी के साथ और टेरिडोफाइट के साथ क्या इसकी सिमिलरिटीज है वो देखेंगे। उसके बाद फर्स्ट में हमको पता है कि जो यहाँ पर क्रिप्टोगैम्स होता है वो थ्री फाइलम में यहाँ पर थ्री पार्ट में डिवाइड होता है। फर्स्ट होता है ब्रायोफाइटा, टेरिडोफाइटा, उसके बाद फर्स्ट में थैलोफाइटा होता है, थैलोफाइटा, ब्रायोफाइटा एंड टेरिडोफाइटा। सो जो ब्रायोफाइटा है वो अलगी के साथ, मतलब थैलोफाइटा का जो यहाँ पर एक यहाँ पर प्लांट है जो अलगी है, एंड उसके बाद टेरिडोफाइटा के साथ वो एफिनिटीज मतलब सिमिलरिटीज कौन कौन से शो करता है वो यहाँ पर होंगे। उसके बाद brief account on the Indian bryologist, मतलब जो ब्रायोफाइट्स है, ब्रायोफाइट्स की स्टडी करने वाले होते हैं ब्रायोलॉजिस्ट, और ब्रायोलॉजिस्ट का ब्रीफ अकाउंट देखेंगे इंडिया के अंदर कौन से एक ऐसे यहाँ पर ब्रायोफाइट्स की स्टडी करने वाले यहाँ पर इंडियंस यहाँ पर जो साइंटिस्ट है वो उसके हम स्टडी करेंगे कौन कौन से। ओके।
सो फर्स्ट में फंजाई के अंदर हमको ये यहाँ पर फंजाई के क्लासेस के कुछ ऑर्गेनिज्म मीन्स मतलब फंजाई को पढ़ना पड़ेगा। देन लाइकन एंड उसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट। ब्रायोफाइटा के अंदर जीएम यहाँ पर स्मिथ ने दिया हुआ क्लासिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा। देन जनरल कैरेक्टर उसके थैलस ऑर्गेनाइजेशन, उसमें जो है यहाँ पर हेपेटोप्सिडा, उसके बाद मार्केंशिया, ब्रायोसिडा एंड फ्यूनेरिया, ये ब्रायोफाइट्स को हम पढ़ना पड़ेगा। देन यहाँ पर स्पोरोफाइट का इवोल्यूशन कैसे हुआ ब्रायोफाइट्स के अंदर, स्पोरोफाइट्स कैसे जनरेट हुए वो पढ़ना पड़ेगा। एंड एफिनिटीज बोलते तो उसकी similarities with the algae and pteridophytes, मतलब थैलोफाइटा, मतलब जो थैलोफाइटा है टेरिडोफाइट्स है इसके अंदर ये एफिनिटीज मतलब सिमिलरिटीज कौन सी शो करता है। And brief account of Indian bryologist. So bryophytes की स्टडी करने वाले ब्रायोलॉजिस्ट इंडिया के अंदर कौन कौन से थे वो हमको यहाँ पर चैप्टर 4 में पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद अपना जो चैप्टर 5 रहेगा वो रहेगा टेरिडोफाइट्स। ओके, सो टेरिडोफाइट में आपको पढ़ना पड़ेगा it is a first vascular plant. Vascular plant मतलब क्या कि वास्कुलर प्लांट मतलब वो जो वाटर को एंड मिनरल को एब्जॉर्ब करता है, जिसमें वास्कुलर बंडल होते हैं। वास्कुलर बंडल कौन कौन से होते हैं फिर जाइलम एंड फ्लोएम। सो हमें पता है जाइलम क्या करता है, conduct water and phloem conduct food. So xylem and phloem water and यहाँ पर फूड को कंडक्ट करते हैं। और ब्रायोफाइट्स जो है वो ऐसे प्लांट्स थे जो फर्स्ट वास्कुलर प्लांट थे, मतलब यहाँ पर वाटर एंड फूड को यहाँ पर, यहाँ पर क्या तो हम उसको बोल सकते हैं एब्जॉर्ब करने वाले। ओके, इसलिए हम इसको फर्स्ट वास्कुलर प्लांट्स बोलते हैं, वो होता है bryophytes. So classification according to GM Smith, GM Smith ने दिया हुआ ब्रायोफाइट्स का हमें क्लासिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा, ये सिलेबस में है। The general character of following classes with respect to reference of example mention. So ये कैरेक्टर, ये क्लासेस हमको पढ़ने पड़ेंगे, उसके साथ साथ उसका एग्जाम्पल, जिसके में सिनेप्सो यहाँ पर है, फेनोप्सिडा है, उसके बाद इक्विसीटम है, देन फॉलिकोप्सिडा एंड यहाँ पर मार्सिलिया, ये टेरिडोफाइट्स के यहाँ पर हमको क्लासेस पढ़ने पड़ेंगे और इसका एक एक एग्जाम्पल हमको पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद होता है स्टील। स्टील बोले तो क्या होता है, जो जाइलम एंड फोइलम है उसकी अरेंजमेंट कैसी है उसको हम स्टील बोलते हैं। एंड उस, उसके टेरिडो, उसके टाइप्स भी पढ़ेंगे टेरिडोफाइट्स के अंदर, जो टाइप्स होते हैं stele, different types of steles होते हैं, मतलब arrangement of xylem and phloem, वो हमको टेरिडोफाइट्स में पढ़नी है यहाँ पर चैप्टर 5 में। उसके बाद हेट्रोस्पोरी, स्पोर्स हमको पता है ऐसे ऑर्गेनिज्म जो स्पोर प्रोड्यूस करते हैं, और हेट्रो मतलब different types of spore produce करते हैं, उसे हम बोलते हैं heterospory. And seed habit in pteridophytes, और सीड प्रोड्यूस करने की जो हैबिट है टेरिडोफाइट्स के अंदर वो कैसी यहाँ पर क्रिएट हुई वो यहाँ पर चैप्टर यहाँ पर 5 के अंदर आपको पढ़ना पड़ेगा। ओके, उसके बाद जो हमारा लास्ट यहाँ पर चैप्टर रहेगा, यूनिट रहेगा, वो रहेगा यूनिट 6। यूनिट 6 के अंदर हमको एप्लीकेशन ऑफ माइक्रोब्स क्रिप्टोगैम्स में पढ़ना पड़ेगा, जैसे कि इसकी economy important of algae with respect to food, economic important क्या है अलगी का फूड से रिलेटेड, इंडस्ट्रियल, उसके बाद agriculture and harmful aspects algae के क्या है वो हम देखेंगे कि हार्मफुल, सो फर्स्ट में अलगी फूड में कैसे यूज़ की जाती है, इंडस्ट्री में, एग्रीकल्चर में, उसके बाद हार्मफुल एस्पेक्ट, इसके जो हार्मफुल कौन कौन से यहाँ पर प्रोड्यूस होता है अलगी से।
उसके बाद माइकोलॉजी देखेंगे। So root associated with fungi, so root and fungi ये दोनों एसोसिएट होते हैं, उसको बोलते हैं माइकोलॉजी। इसके टाइप्स पढ़ेंगे, उसका एप्लीकेशन पढ़ेंगे। सो उसका क्या काम है। Then role of fungi in industry, industry के अंदर फंजाई का रोल, मेडिसिन के अंदर, फूड के अंदर एंड एग्रीकल्चर के अंदर। उसके बाद प्लांट डिसीज को पढ़ेंगे कुछ दो, उसमें वायरल टीएमवी है, देन यहाँ पर bacteria black arm of cotton है जिसको हम जांथोमोनास मैल्विसिरम जो है उससे वो होता है ब्लैक आर्म ऑफ कॉटन। यहाँ पर तिक्का डिसीज है of groundnut, fungal tikka disease of groundnut, ये होता है यहाँ पर सर्कोस्पोरा स्पेसिस से, ओके, वो होता है ये डिसीज। मतलब कि ये डिसीज के जो है हम पॉजिटिव एजेंट पढ़ेंगे, उसके बाद इसके सिम्टम्स पढ़ेंगे और ये डिसीज होने जाने के बाद हमको क्या ट्रीटमेंट लेनी पड़ेगी वो पढ़ेंगे। इन इकोनॉमिक, इसमें इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंट है ब्रायोफाइट्स का, वो आपको पढ़ना पड़ेगा। ओके, ये हो गया हमारा यहाँ पर यूनिट सिक्स। सो फर्स्ट यहाँ पर सेम के अंदर आपको यूनिट सिक्स है, फर्स्ट यहाँ पर सेकंड थर्ड, उसके बाद fourth and fifth and then है लास्ट सिक्स। ओके, सो ये सिक्स यूनिट आपको फर्स्ट सेम के अंदर आपको पढ़ने पड़ेंगे। ओके, सो ये सिक्स हमने यूनिट यहाँ पर पूरे के पूरे देख लिए हैं। अब देखते हैं अपन सेकंड सेम, सेम के अंदर आपको कौन कौन से सिक्स यूनिट्स को पढ़ना पड़ेगा, उसके अंदर कौन सा सिलेबस आपको होगा। सो, यहाँ पर जो सेकंड सेम है उसमें जो हमारा फर्स्ट चैप्टर रहेगा, फर्स्ट यूनिट रहेगा, वो रहेगा पैलियो बॉटनी। सो पैलियो बॉटनी बोलो तो क्या होता है, palaeology mean study of fossils and botany मतलब the branch of botany, applied branch of botany. ये ब्रांच की है, बॉटनी की ब्रांच है जिसमें हम क्या करते हैं, study of plant parts that are present in earth crust. मतलब कि जो पार्ट है प्लांट्स के जो अर्थ क्रस्ट में, मतलब अर्थ के नीचे जो दब गए हैं उसकी स्टडी करते हैं, उसे हम बोलते हैं पैलियो बॉटनी। तो इसमें प्रोसेस ऑफ फॉसिलाइजेशन मतलब फॉसिल्स कैसे क्रिएट होता है, कैसे बनता है वो देखेंगे। एंड टाइप्स ऑफ फॉसिल्स, उसमें कॉम्प्रेशन है, उसके बाद रेट्रिफिकेशन है, बहुत सारे इसमें फॉसिल्स के टाइप्स होते हैं, माउल्ड है, कास्ट है। उसके बाद जियोलॉजिकल टाइम स्केल देखेंगे। जियोलॉजिकल टाइम स्केल मतलब जो अर्थ पे जो या फिर लाइफ ओरिजिनेट हुई वो कहाँ से उसकी शुरुआत हुई, कहाँ पे एंड हुई, सो नाउ हम वो किसमें यहाँ पर टाइम स्केल में हम देखेंगे। उसके बाद fossils of gymnosperm, gymnosperm gymnosperm मतलब ऐसे प्लांट्स जिसके अंदर जो सीड होती है वो यहाँ पर ओपन होती है, उसे हम बोलेंगे जिम्नोस्पर्म। और उसके फॉसिल्स देखेंगे, उसमें जो है टेरिडोस्पर्मियल्स है, उसके बाद यहाँ पर बेनिटिटिल्स है, जिसमें हमको लैग्नोप्टेरिस ओल्दामिया देखना है टेरिडो यहाँ पर स्पर्मियल्स में, एंड यहाँ पर बेनिटिटेल्स है, इसमें बेनिटिटिस जो है वो पढ़ना है। ओके, सो ये आपको पढ़ना होगा यूनिट फर्स्ट के अंदर, सेकंड सेम के अंदर, सेकंड sem botany. उसके बाद यहाँ पर यूनिट इसका सेकंड रहेगा, वो रहेगा यहाँ पर जिम्नोस्पर्म। सो जिम्नोस्पर्म मतलब ओपन सीडेड प्लांट, मतलब ऐसे प्लांट्स जिनके अंदर जो सीड होती है वो ओपन होती है, ओपन सीडेड प्लांट हम उसको बोलते हैं। तो इसका हमको क्लासिफिकेशन पढ़ना होगा according to D D D D Pant. Okay, so D D Pant जो है ये यहाँ पर साइंटिस्ट है, उसने दिया हुआ क्लासिफिकेशन पढ़ना पड़ेगा। देन जनरल अकाउंट, उसका मॉर्फोलॉजी मतलब एक्सटर्नली वो कैसे दिखता है, उसके बाद इंटरनली बोले तो एनाटॉमी। सो मॉर्फोलॉजी में study of external characters of an organism और ऑफ एन प्लांट, जिसमें हम एक्सटर्नल कैरेक्टर की स्टडी करते हैं, और एनाटॉमी में हम करते हैं इंटरनल कैरेक्टर की study. Okay, study of internal characters of any plant. Okay, उसे हम बोलेंगे एनाटॉमी। उसके बाद life cycle and taxonomic position. Taxonomy मतलब वो पोजीशन कैसे वहाँ पर उस प्लांट्स की, उस यहाँ पर प्लांट्स के अंदर उसके पोजीशन क्या है वो। उसके बाद लाइफ साइकिल उसकी हम देखेंगे। उसके बाद यहाँ पर पोजीशन ऑफ पाइनस एंड यहाँ पर Gnetum. So Pinus and Gnetum ये दोनों हमको यहाँ पर जिम्नोस्पर्म में पढ़ने हैं। उसके बाद एफिनिटीज विद द टेरिडोफाइट्स, तो टेरिडोफाइट के साथ ये कौन सी सिमिलरिटी शो करता है। एंड एंजियोस्पर्म मतलब जैसे प्लांट्स ऐसे जो जिनके अंदर सीड जो है वो क्लोज रहती है, उसे हम क्लोज सीडेड प्लांट बोलते हैं। उसके अंदर वो कैसे सिमिलरिटीज को शो करता है वो आपको पढ़ना पड़ेगा यूनिट नंबर सेकंड में, सेकंड सेम के। Okay, so economic important of gymnosperm, gymnosperm के इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट, इकोनॉमिकली वो कैसे इंपॉर्टेंट है वो हम देखेंगे यहाँ पर यूनिट सेकंड में आपको पढ़ना पड़ेगा। द यूनिट थर्ड है मॉर्फोलॉजी, इसमें आपको diversity of plant habit, annual, biennial and perennials. So इसमें आपको प्लांट की हैबिट मतलब जो, जो यहाँ पर प्लांट है वो कहाँ पर रहते हैं, हैबिटेट, हैबिट्स। उसके बाद एनुअल्स मतलब एक ही साल में अपने लाइफ साइकिल को खत्म करने वाले प्लांट्स की स्टडी। बाइनियल मतलब दो साल के अंदर अपनी लाइफ साइकिल को खत्म करने वाले। एंड पेरिनियल मतलब यहाँ पर सालों साल अपनी लाइफ को यहाँ पर चालू रखने वाले। एनुअल्स का बेस्ट एग्जांपल है सोयाबीन, जो कि यहाँ पर फोर मंथ से हम लेते हैं, उसको बाद वो यहाँ पर जो है ड्राई हो जाता है पूरा का पूरा। उसके बाद अगेन उसको यहाँ पर उसका जो यहाँ पर सीड है वो हम क्या करते हैं तो बोते हैं, उसके बाद और यहाँ पर हमको आते हैं मीन्स यहाँ पर जो सोयाबीन है वो यहाँ पर फिर से उगता है। मतलब ये एनुअल है, मतलब ये लाइफ साइकिल को फोर मंथ्स के अंदर ही खत्म करता है। उसके बाद रूट्स पढ़ेंगे, रूट्स क्या है। उसके बाद टाइप्स ऑफ रूट, जिसमें tap root and adventitious root होता है। ओके, सो इसमें यहाँ पर देखो टैप रूट एंड एडवेंटिशियस। उसके बाद मॉडिफिकेशन ऑफ रूट होता है फॉर फूड स्टोरेज, मतलब जो रूट है वो मॉडिफाइड होता है फॉर फूड स्टोरेज। उसके बाद रेस्पायरेशन के लिए उसे हम निमेटोफोर्स बोलते हैं। देन सपोर्ट के लिए जो है रूट्स जो होते हैं वो मॉडिफाइड होते हैं, वो उसके मॉडिफिकेशन हम पढ़ेंगे। उसके बाद स्टेम पढ़ेंगे, टाइप ऑफ स्टेम, स्टेम कौन कौन से टाइप का होता है वो पढ़ेंगे। उसके बाद कैरेक्टरिस्टिक फीचर, उसके बाद branching and modification of stem. So modification of stem में हमको एरियल है, अंडरग्राउंड है, सब एरियल है, वो हम यहाँ पर क्या करेंगे तो उसके मॉडिफिकेशन पढ़ेंगे। उसके बाद हमको पढ़ना है leaf, then parts of leaf and types of leaf. तो लीफ के टाइप, लीफ के पार्ट्स, उसके बाद सिंपल एंड कंपाउंड लीफ, उसके बाद फाइलोटैक्सिक मतलब arrangement of leaves. Okay, so leaf कैसे अरेंज हुए हैं प्लांट के ऊपर उसे हम फाइलोटैक्सी बोलते हैं। देन वेरिएशन, उसके बाद stipule modification of leaf. Okay, stipule जो है वो पढ़ने हैं, then modification of leaf, leaves पढ़ने हैं। सो लीव्स जो होते हैं वो प्लांट के लिए यहाँ पर प्लांट में मॉडिफाइड होते हैं स्पेसिफिक परफॉर्म यहाँ पर फंक्शन परफॉर्म करने के लिए। ओके, सो वो होता है यहाँ पर मॉडिफिकेशन ऑफ लीव्स के अंदर। सो ये यहाँ पर हो गया यूनिट सेकंड और ये हो गया यूनिट थर्ड। उसके बाद यहाँ पर यूनिट फाइव में है मॉर्फोलॉजी। इसमें हमको इन्फ्लुएंसेस मतलब जो आपको यहाँ पर पढ़ना होगा इन्फ्लुएंसेस मतलब यहाँ पर है इन्फ्लुएंसेस जो है यहाँ पर है arrangement of flowers on the peduncle. Peduncle means एक स्पेसिफिक ब्रांच होती है प्लांट्स की, उन पर जो है फ्लावर्स अराइज होते हैं, उसको हम बोलेंगे इन्फ्लुएंसेस। उसके बाद टाइप्स उसके रेसिमोस एंड साइमोस, दो टाइप के इन्फ्लुएंसेस होते हैं। एंड उसके बाद कुछ स्पेशल टाइप भी होते हैं, वो भी पढ़े आपको पढ़ना पड़ेगा चैप्टर नंबर फोर के अंदर। ओके, देन फ्लावर, उसके बाद मॉडिफ यहाँ पर फ्लावर एज मॉडिफाइड शूट, उसके बाद स्ट्रक्चर ऑफ फ्लावर, उसके बाद उसमें कैलिक्स होता है, corolla, androecium and gynoecium. Calyx बोले तो क्या होता है, सेपल, कोरोला बोले तो पेटल्स होते हैं या फ्लावर की, एंड्रोशियम बोले तो मेल यहाँ पर गैमेट होता है, मेल पार्ट होता है, एंड गाइनोशियम बोले तो फीमेल पार्ट होता है। एंड यहाँ पर placentation and types of pollination, pollination आपको पढ़ना पड़ेगा जिसमें ट्रांसफर ऑफ पोलन ग्रेन होता है फ्रॉम एंथर टू स्टिग्मा, वो पढ़ने पड़ेंगे आपको यूनिट नंबर फोर के अंदर। जो फिफ्थ के अंदर आपको क्या पढ़ना पड़ेगा, morphology and utilization of plant. Utilization मतलब how plants are important in our daily life. So plants जो है वो अपने डेली लाइफ में कैसे इंपॉर्टेंट है, उसके बाद उसकी मॉर्फोलॉजी कैसी है। ओके, फ्रूट पढ़ने पड़ेंगे, उसकी मॉर्फोलॉजी, फ्रूट्स एंड उसके टाइप्स, सिंपल यहाँ पर then composite and multiple fruit जो है वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। Then utilization of plants, plants कैसे यहाँ पर यूजफुल है वो। देन उसमें जो है यहाँ पर फूड प्लांट्स में आपको व्हीट है, व्हीट गेहूँ, उसके बाद पोटैटो है, उसके बाद मॉर्फोलॉजी, उसकी varieties and economic important. Morphology मतलब वो एक्सटर्नली वो कैसे दिखता है, किस कितनी हाइट होती है, कितने ब्रांच होते हैं, ऐसे वैसे। उसके बाद वैरायटीज, इसकी कुछ ऐसी वैरायटीज जो ज़्यादा हमको यील्ड देती है, ज़्यादा प्रोडक्टिविटी देती है। उसके बाद इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट, सो इकोनॉमिकली पोटैटो और व्हीट कैसे इंपॉर्टेंट है, हम डेली टू डेली लाइफ में उसको खाने के लिए, चपाती बनाने के लिए यूज़ करते हैं, ऐसे सारे बाद में हमको इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट जो है आपको पढ़ने पड़ेंगे यहाँ पर चैप्टर नंबर फाइव के अंदर। देन यहाँ पर फाइबर प्लांट्स कुछ पढ़ने पड़ेंगे जिसके माइफो यहाँ पर morphology, varieties and economic important of cotton. Okay, so fibre plant हम उसको बोलते हैं। कॉटन के आपको वैरायटीज इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट पढ़ने पड़ेंगे। देन ऑयल यील्डिंग प्लांट्स जो ऑयल को यहाँ पर यील्ड करते हैं, जिसकी मॉर्फोलॉजी इसमें वैरायटीज एंड उसमें इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट पढ़ने पड़ेंगे ग्राउंड नट के। ओके, ग्राउंड नट जैसे मूंगफली बोलते हैं, तो उसको आपको पढ़ना पड़ेगा यहाँ पर चैप्टर नंबर फाइव के अंदर। और चैप्टर नंबर हमारा लास्ट होगा सिक्स, इसमें हमको पढ़ना पड़ेगा और आपको पढ़ना पड़ेगा utilization of plants unit number six के अंदर। सेकंड सेम का लास्ट यूनिट है सिक्स। सो आपको ये फर्स्ट सेम में सिक्स यूनिट्स है और सेकंड सेम में सिक्स यूनिट है। सो सिक्स यूनिट जो है यहाँ पर सेकंड सेम का लास्ट, इसमें आपको पढ़ना है यहाँ पर स्पेस, यहाँ पर स्पाइसेस, स्पाइसेस उसको मसाले भी बोलते हैं, and general account of economic content of black pepper. So black pepper का इकोनॉमिक इंपॉर्टेंट। ओके, उसके बाद क्लोव जो होती है, उसके बाद सिनेमॉन है, उसके बाद दालचीनी, उसके बाद कार्डामोन है, ओके, जिसे हम उसको इलायची बोलते हैं। सो जनरल अकाउंट उसका आपको पढ़ना पड़ेगा कि ये कहाँ पर सब फर्स्ट में इसका यहाँ पर प्रोडक्शन कहाँ पर लिया जाता है, उसके बाद इसमें कौन कौन से क्वालिटीज़ होती है। Then general account of source of firewood. So firewood ऐसा वुड जिसको हम क्या करते हैं तो जो यहाँ पर जलाने के लिए यूज़ करते हैं उसे हम फायरवुड बोलेंगे। एंड टिम्बर जो होता है, टिम्बर ऐसा ऐसा यहाँ पर वुड होता है जिसको हम फर्नीचर बनाने में यूज़ करते हैं, वो टिम्बर होता है। देन उसके बाद बाम्बू जो है, बाम्बू उसको उसके बारे में हमको पढ़ना पड़ेगा। देन इसेंशियल ऑयल जो होते हैं, general account of economic important of यहाँ पर यूकेलिप्टस, उसके बारे में पढ़ना पड़ेगा। देन फर्माको यहाँ पर है, फर्माको यहाँ पर फर्नाको फर्नाकोग्नोसी, फर्माकोग्नोसी, उसके बाद आपको फार्माकोग्नॉसी पढ़ना है। उसके बाद यहाँ पर phytochemistry with respect to following medicinal plants. So medicinal plants आपको कुछ पढ़ने पड़ेंगे, जैसे कि एलोवेरा है, उसके बाद एडोथोडा वेसिका है, एस्पर यहाँ पर एस्पेरागस रेसिमोसस, उसके बाद यहाँ पर एजाडिरेक्टा इंडिका जैसे कि नीम का प्लांट है, एलोवेरा तो आपको सबको पता है। उसके बाद यहाँ पर क्या यहाँ पर कैथेरेंथस रोसियस, उसके बाद है क्लोरोफाइटम बोरी विलियम विलियनम, उसके बाद है इम्ब्लिका ऑफिसिनलम जैसे कि यहाँ पर इम्बली का प्लांट, उसके बाद ऑसिमम सैंटम मतलब तुलसी का, और यहाँ पर है रौफ्लिया सर्पेंटिका, ओके सर्पगंधा का, ओके रावोल्फिया सर्पेंटिया सर्पेंटिना, ओके इसकी ये बॉटनिकल्स नेम है। ओके तो ये आपको पता है, इधर इससे गर्भ तो इससे घबराने की जो है वो ज़रूरत नहीं है। ओके तो ये आपको पढ़ने पड़ेंगे। सो ये होगा यहाँ पर आपका यूनिट नंबर सिक्स। सो हमने यहाँ पर फर्स्ट सेम भी देखा, उसके बाद इसका सेकंड सेम भी देखा, इसमें हमने सिक्स यूनिट देखे और इसमें भी हमने सिक्स यूनिट देखे। So first sem and second sem हमारा यहाँ पर जो है वो हमने देख लिया पूरा का पूरा syllabus फर्स्ट सेम का, उसके बाद यहाँ पर सेकंड सेम का। सो सिक्स सिक्स चैप्टर होते हैं, दो बार एक साल के अंदर आपकी एग्जाम होती है, और ये जो मैंने आपको बताया ये आपका syllabus होता है। सो इजी इजी चैप्टर्स होते हैं। सो अगर आप पूरी जान लगाओगे, अच्छी मेहनत करोगे तो आप ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स ज़रूर लाओगे। वन जो फिफ्टी है इसके आप हंड्रेड से यहाँ पर ऊपर लाना, हंड्रेड से ऊपर अगर मार्क्स लाओगे तो आपके लिए अच्छा होगा। ओके सो ये यहाँ पर हो गया syllabus of botany for first year biology. Okay so plain biology जिसका है ये इसके लिए syllabus होगा, एंड स्पेशली यहाँ पर Sant Gadge Baba Amravati Vidyapeeth जो है उनके लिए जो यही syllabus है। ओके सो ये हो गया आपका syllabus. So thanks for watching Biostudy with Nikhil YouTube channel. Please like and subscribe to our channel. Thank you so much.